बोडी का ठिकाना कैसे पताच रहा? तो जहां लाश के लिए गड़ा खोदा होगा, वहीं ये जाड़ियां एक साथ उगी होंगी. इसलिए मैंने उन्हें कहा कि जहां ये तीनों एक साथ उगी हों वहां खोदो. ढूनना असान था, बस उन लोगों को दिमाग लगाने की जरूरत थी. परणजी तुन से बोलो सारे शांपल्स कलेक करेंगे, मुझे जल से जल दे इन सब की रिपोर्ट चाहिए. तू यहां क्या कर रहा है? हमें विश्वा सर ने भीजा है. मुझे तो इस बारे में उन्होंने कुछ पता है निए? सर, सर, इसकी जरूरत नहीं है, मैं देख लूँ. ओके सर, हाँ. कुंडों जैसी दाड़ी रखी है, किस एंगल से पुलिस दबार्टमेंट का लगता है या आदमी? आजकल यही फैशन है, सर. आप भी ऐसा ही लुक रखिये, शाद आपका कोई केस सॉल्फ हो जाए. सॉरी, सर. तो क्या हुआ थे यहां? ज्यादा हीरो मद्बन, इधर ज्यादा कुछ नहीं हुआ है, इस अ क्लियर केस अफियो साइग. लेकिन तुम्हें मेरे केस में टांगणाने क्यों भेजाएं, सब देख लिया ना? और तुहें यह कैसे पता चला यह सुसाइड है? यह देख लो, वीडियो सुसाइड नोट है, एक जमाने में लोग चिठ्थी लिखके सुसाइड करते थे, अब टिक्नोलोजी आ गए है, तो वीडियो बनाया है. अपनी मौत का जिम्मेदार मैं खुद हूँ. I'm sorry. क्या मैं… समझ में नहीं आता, तुम पुलिस में कैसे भरती हो गया, बिलाश? अगर यह रूम में अकेला था, तो शूट करने के बाद आफ किसने किया वीडियो? इसका भूत तो नहीं होगा ना कि मरने के बाद आकर वीडियो आफ करके गया? और फोन इतना भी स्मार्ट नहीं कि गोली के चलते ही अपने आप बंद हो जाए. और तुम बिना गलाफ्स पहने फोन को टच कर रहे हो. इस रूम से तुम्ही अजीब सी स्मेल नहीं आ रही है? पता है यह क्या है? इसे इंक वार्निश कहते हैं. इसे इंक बनाने वाली कंपनी में काम करने वाले वरकर्स, पेंटर्स और कार्पेंटर्स यूज़ करते हैं. और इस कमरे में ना कोई तूटी खिड़की है और ना ही तूटा दर्वाजा. मतलब जो भी था दर्वाजा खोल कर आया था वो इसे जानता है बस एक गलती कर गया खिड़की से कूत कर बाहर भागा पाईपर जूते के निशान है खिड़की से कूते वक्त उसके जूते में ये पीश चिपका था जो अंदर गिर गया इसके परिवार और दोस्तों में से पूछो कि कोई पेंटर, कारपेंटर या इंग बनाने वाली कमपनी में काम करने वाला है या नहीं और वहीं से इन्वेस्टिकेशन शुरू करो इसे मरने पर मजबूर किया गया है और सुना विलाज क्राइम सॉल्व करने के लिए शेव करने की जरुवत नहीं है तिमाग की जरुवत पड़ती है संजा अगली बार दिमाग लगा के काम दरना शिनिवास का कोई कॉल आया कोई प्रॉब्लम आए तो इन्फॉर्म करना मैं तो हाई आज तुम जल्दी आगे पर अभी मेरा काम बागे है मैं इंतजार करता हूँ तुम खत्म कर लो हाई शो हाई रोहिद कॉफी पीना चाहोगे नहीं रहना दो तुम जाओ अपने काम खत्म कर लो हम लोग बेट करते है हाई डॉक्टर रिपोर्ट आगे क्या दो घंटे लगेंगे क्योंकि उस पर अभी टेस्ट चालू है माम नॉर्मली दी एने चेक करने में इतना वक नहीं लगना चाहिए थोड़ा जल्दी कीजे प्लीज मैं बाहर इंतजार कर रही है चीक है रमाकान जी आपकी बैलस्टिक रिपोर्ट रेडी हुई क्या उसी पी काम कर रहा हूँ मेडम जैसे रिपोर्ट रेडी होती है मुझे और वेंकेटेश को मेल कर दी जगा ठीक है तुम्हारी ममी कैसी है उनकी हालत नाजुक है डॉक्टर्स का कहना है मुंबई ले जाना चाहिए बड़े भाई मुंबई में रहते हैं तो शायदे गफते में ले जाएंगी होना मेरी मदद चाहिए तो हिचकेशाना मत मम्मी पहले काम बाद में बेश्ट यह पिच्चर इतनी बलर देख रहे है कि कुछ समझ ही आ रहा है थोड़ा इसे और क्लियर करने की कोशिश करो तुम कर सकती हो संध्या सपना कैसी है अच्छी है तुमको भी घरा हो ना उससे भी मिल देना देखता हूं अबले हाथ टाइम लिक्रम हाई शंदे हाई क्या हुआ आज भी नेहा का इंतजार हो रहा है मैने तुम्हें मेल कर दिया है प्लीज चेक कर लो सॉरी ज्यादा वक लग गया शंदे तुम भी चलो अरे नहीं नहीं मैं कबाब में हट्डी बनके क्या करूंगा तुम लोग चलो भाई भाई शंदे ठेके विक्रम मैं निकलता हूँ सपना इंतजार कर रही होगा ठीक है भाई नहीं भाई चले थैंक्स तु बताओ दिन कैसा रहा ठीक ही था रुपा का मुझे फोन आया था पेशन के इंफरमेशन कॉंफिदेंशल नहीं रख सकती क्या जो बात कर रहे हूं उसका जवाब तो प्रॉब्लम क्या है आखर इस तरह की घटिया जॉब तुम्हें करनी ही क्यों है जिसका असर तुम्हारी हल्थ पर हो रहा है बस करो निहा सरा मेरे बार में भी सोच कर देखो तुम्हारा बीपी अक्सर हाय रहता है अगर तुम्हें कुछ हो गया तो नहा प्लीज जानता हूं तुम्हें मेरी फिक्र हो रही है पर अगर मैने ये नौकरी छोड़ दी तो मेरी हालत और खराब हो जाएगी तुम्हें ऐसा क्यों लगता है इस क्यों का जवाब मैं नहीं दे सकता निहा यह सब यह सब मेरी अधीत के वजह से हो रहा है आखिर ऐसे कौन से राज़ छुपे है तुम्हारे जानता हूँ मैंने तुम्हें कभी कुछ नहीं बताया और मेरा यखीन करो अगर मैंने ये जॉब छोड़ दी तो पागल हो जाऊँगा कभी-कभी मुझे ऐसा लगता है जैसे हम दोनों एक दूसरे के लिए अंचान है हमारा कोई बास्ता ही नहीं तुम आखिर हो कौन ऐसा क्या है तुम्हारे अधीत में सब कुछ बताऊंगा निया सही वक्त आने पर मेरे लिए इतना तो करोगे कि तुम छुट्टी लेकर घर चले जाओ और जो रूपा ने तुम्हारे लिए ट्रीट्मिंट सजेस्ट किया उसे पूरा करके वापस आओ ये तो कर सकते हो ना तुम विकी तुम समझ क्यों नहीं रही हो मैं नहीं जा सकता रूपा भी मेरी प्रॉब्लम नहीं समझ रही है और वो तो तुम्हारी अच्छी दोस्त है वही कहेगी जो तुम चाहोगी मेरी बात नहीं मान सकते तुम मुझे छोड़ दो हमेशा के लिए जॉब छोड़ने को तो नहीं कह रही अब तो मुझे ऐसा लगने लगा जैसे तुम्हें मेरी कोई परवाई ही नहीं मैं यह तुम्हारे भले के लिए कह रही हूँ हलो हाइदरबाद होवसाइड इंटरवेंशन टीम की वज़े से शहर में अपरात कम हो रहे है थैंक्स टु हाइदरबाद पुलिस जिनकी वज़े से आज हमारा शहर सुरक्षित है सिर्फ मॉर्डर्स ही नहीं बल्की चोडी और किनापिंग केसिस भी कम होते जा रहे है इसलिए मैं आर्जे शिल्पी जन्ता की तरफ से हाइदरबाद पुलिस को थांक्स कहते हूं तो आज हमारे प्रोग्राम में हमारे साथ बुद मॉर्निंग सुर्ण ए विष्णू, मोबाइल छोड़ो काम करो सारे मुड़क केसस तुम देखते हो और छह मैंने के चुटी चाहिए जरूरत नहीं होती तो नहीं मांगता सर और चुटी के वज़ा क्या है कुछ परस्नल प्रब्लम से सर यही वज़ा है ना अगर किसी केस में तुम्हारी जरूरत हुई तुम्हें आना पड़ेगा जुटी ले सकते हो अब तुम जाओ सर मैं बस अभी एक मिनट भाया सॉरे हुँआ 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 है बिना नाष्टा किया चली गई आ उड़े टाइम में आ जाएगी है सिरी, है सिरी बिना नाष्टा किया चली आ जाएगी बिना नाष्टा किया चली आ जाएगी बिना जाएगी आएगी किया होगे कार बन पड़ गई है साँ कार एटी आगाएगी बस यही एकतान अगर के पास बड़ो गाड़ी में छोड़ो देते हैं नहीं पुलीस जीप में बैठूंगी तो थोड़ा किसे को फोन करके बुलाया है फोन घर पर भूल गई वही लेने वापस जा रहे थी तब गाड़ी बन पड़ गई नंबर बोलो पापा यह कोई पुलीस अंकल का नंबर है आउटर रिंग रोड़ पर गाड़ी बन पड़ गई फोन भी घर पर भूल गई हूँ क्या आप मुझे पिक अप करने आ सकते हैं वो मैं गोल कॉंडा और रवीरियाल तोलना का के बीच में हूँ आप जल्दी आये मैं यहीं आपका वेट कर रही हूँ मैं चलूँ फिर मैनेज कर लोगी नहीं कर लूँगी ठीक क्या कर दो पागा इस ने चोरी करके भाग रादा फोड़ो ए ची आय ने क्या फाइल मांगी थे और तो क्या लेकिया आए फाइल लेकिया थो ज़ब लेकिया थो प्रता फिर इस जल्दी मानेगा उतनी जल्दी कर जाएगा झाल झाल झाल